80,000,000 किसानों के खाते में भेजी गई 2,000,000 रुपए की पांचवी किस्त तो फ्रेंड अगर आप भी हैं किसान तो आपके लिए खुसकबरी है आपको भी 2,000,000 रुपए मिल सकता है इस अप्रेल के पहले सब्ता में पीम किसान सम्मानिदी योजना के अंतरगत 80,000,000 के खाते में पांचवी किस्त 2,000,000 रुपए के रूप में भेज दी गई है तो आपको पैसा मिल गया है तो आप ये कैसे चेक करें इसके बारे में मैं आज आपको बताने वाला हूँ और अगर आपको पहली किस्त नहीं मिली है तो कैसे मिल सकती है इस बारे में भी मैं बात करूँगा इसी वीडियो में वीडियो को पूरा देखिएगा जानकारी हासिल कीजेगा और दूसरों को भी सेयर कीजेगा और अगर अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया तो प्लीज लाइक कलीजे और चैनल को सब्सक्राइब कलीजे जिससे आने वाली जानकारी आपको लगातार मिलती रहे तो चलिए सुरू करते हैं तो देखी इसमें साप साप लिका हुआ है मोधी सरकार ने कोरोना संक्रमड के संकट में किसानों को उबारने के लिए उनके अकाउंट में इसी सप्ता दो दो हजार रुपए बेजने का फैसला किया है सरकान ने देज के 80,000,000 किसानों के अकाउंट में 2,000,000 रुपए भेज दिये हैं यारकम प्रदार मंत्री किसान सम्मानिदी योजना के तहट रजिस्टर किसानों को ही भेजी गई है जल्द ही करीब 9,000,000 के अकाउंट में भी पैसा ट्रांसफर कर दिया जएगा केंद्री कर्सी मंत्री नरेंद सिंग्स ओमर ने 80,000,000 किसानों के अकाउंट में पैसा भेजने की तरदी की है उन्होंने बताया कि गरीबों और किसानों को जादा असर ना पड़े इसके लिए सरकार ने बड़े आर्थिक पैकेज का एलान किया है उन्होंने बताया कि डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसपर यानि DBT के माध्यम से 1600 करोण की रकम एक ही दिन में ट्रांसपर की गई प्रदारमत्री किसान सम्मानिद्य योजना के तहट देश के लगबग 9 करोण किसान रजिस्टर हो चुके है ऐसे में सभी परिवारों को सीधे 18,000 करोण रुपए की मदद इसी हफते मिल सकती है देश के करीब 14.5 करोण किसान है लेकिन इसी स्कीम के तहट सभी का वेरिफिकेशन नहीं हो पाया है तेकि जिसका वेरिफिकेशन हुआ है उन्हीं को ये पैसे मिलेंगे उनके अकाउंट में लगबग अप्रेल के ही पहले वीक में आज 2 अप्रेल है यानि इसी सब्ता में आपके अकाउंट में पैसा आ जाएगा अगर आपने पीम किसान सम्मानिधी योजना में रजिस्टर कराया हुआ है और पहले से किस्ट आ रही है तो आपको पांचवी किस्ट यानि जो पहले सब्ता में 2000 रुपे आने वाला है वो आ जाएगा इसके साथ और भी एक बात कह पैसा अभी भेजा गया है जो वो इस स्कीम के दूसरे चरण का ही दूसरी किस्ट है लॉगडाउन के बाद केंद्री वित्यमंत्री निर्मा सीता रवन और राजिमंत्री अनुराग ठाकुर ने आर्थिक पैकेज में किसान सम्मान निधी योजना का जिक्र किया था तो पै ध्यान से इन सारी बातों को आप समझ लीजे जा लीजे जिससे आपको किसी प्रकार की परिसानी ना हो और अगर आपका अभी तक पहली किस्ट नहीं आई है तो आप इसी हल्प लाइन नंबर से पूछ सकते हैं और जानकारी हासिल कर सकते हैं तो ये भी ध्यान देने लिए बात है कि ये जो योजना के तैस दूसरा 2000 रुपए दूसरी किस्त आ रही है ये दूसरी किस्त है अलग से और कोई किस्त आपको नहीं मिल रही है कि आपको और कोई benefit दिया जा रहा है जिस प्रकार से किसानों को 3 किस्त दी जा रही थी वही किस्त में से दूसरी किस्त आपको दी जा रही है तो किस प्रकार से आप अपने किस्त का स्टेटस चेक कर सकते हैं कि आपके में उस एकाउंट में पैसा आया है कि नहीं आया है तो इसे भी मैं आपको बता देता हूँ तो चलिए इसको देख लेते हैं सबसे पहले आप PM किसान सम्मान निदी योजना लिष्ट 2020 सर्च कर लेंगे और उसके बाद आप इसे सर्च कर लीजे जो पहला आपको यह स्टेटस दिख रहा है बेनिफीस्ट्री लिष्ट पीम किसान उस पर आपको क्लिक करना है सिंप्ली आप उस पर क्लिक करेंगे तो आप PM किसान सम्मान निदी योजना के आफिसियल वेबसाइट पर आ जाएंगे तो इसके बारे में मैंने आपको पहले से एक बार एक वीडियो बना दिया जिसमें सारी जानकारी दे दी थी कि किस प्रकार से आप अपना स्टेटस चेक कर सकते हैं अगर वो वीडियो आपने नहीं देखा है, तो जाकर देख सकते हैं, उसमें भी बहुत अच्छे से सारी बाते समझाए गई हैं, तो हम कैसे अपना status चेक करें, कि किस प्रकार से हमें पता चल जाए, कि हमारा पांचवी किस्त या चौथी किस्त आई हुई है कि नहीं, तो simply आ पन हकर आएगा, जिसमें बता राया है कि आप इसकी бेनफीसि श्टेटस, आधार नमबर के जरिए, एकाउंट नमबर के जरिए, और ज अब मोबाइल नमबर के जरिए चेक कर सकते हैं, तो हम आधार नमबर यहाँ पर डाल देथे हैं, तो देखिए, आधार नमबर मैंने 10 अप्रेल को आया हुआ है 3rd installment 21 सितंबर को आया हुआ है यानि 2019 में 3 किस्त इस किसान को मिल चुकी है और साथ ही जो 4th installment है यानि जो 2020 की पहली किस्त है वो भी 2 जनवरी को इसको मिल चुकी है तो 5 वी किस्त अभी तक नहीं आई है अप्रेल के इसी सप्ता में इसे 5 वी किस्त आ जाए अगर आपके अकाउन में अगर आप एक किसान योजना के संपर्क में है आपने उसका फॉर्म भरा है अगर आपको एकाउन में पैसे आ गए हैं तो आप उसको कमेंड करके हम हमें बता सकते हैं और किस राज्य के आप हैं ये भी आप हमें जरूर बताईएगा तो जैसे ही इस इसकाउंट में पैसा आता है मैं आपको तुरंट इसके बारे में भी जानकारी दूँगा मैं किसान भाईयों से अनुरोद करूँगा कि बहुत बड़ा मौका है और आप 2000 रुपए पा सकते हैं तो जो समस्या आपको आ रही है उन सारी समस्याओं को आप सही करा लिजे जैसे अकाउंट नंबर किसी गलत हो या किसी का अधार संख्या गलत हो या नाम के स्पैलिंग मे जाकर सही करा हैं इसका कोई ओ दूसरा आपसन नहीं है तो किसी विबाग जाकर आप इन सारी चीजों को सही करा है और इसके बाद इसका लाब उठाए केंदर सरकार द्वारा ये जो लॉग डाउन हुआ है इससे सारी समस्याओं लोगों को आ रही है तो यैसे में अगर रुपए आ जाता है तो कुछ न कुछ तो रहात मिलेगी तब तक के लिए आप घर पर ही रहें सुरक्षित रहें धन्यवाद